नमस्कार दोस्तों आप सोह का OPS Study Solution में श्वागत है आज मैं आप लोगो दोस्तों Class 10th का गनित का Model Set का Question Paper जो है Solve करवाने वाला हूं ठीक है दोस्तों वैसे स्टूडेंट जिनका एक्जाम जो है 2020 में होने वाले हैं दोस्तों उन दोनों सेशन वाले के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि दोस्तों बिहार उपेन बोर्ड में मोडल सेट से ही जो है दोस्तों हर साल जो है एक्जाम में कुछे जाते हैं ज्यादा तर आप लोग देखेगा 50% कुछन जो है मोडल पेपर से ही अप लोग के एक्जाम में पूछे जाते हैं ठीक है दोस्तों तो यह मोडल अगर आप भी चाहते हैं एक्जाम में अच्छा माक्स लाना चाहते हैं और चाहते हैं कि एक्जाम में कोई परिशानी ना हो आप अपना चाहते हैं कि एक तयारी बहतर हो तो य चलिए दोस्तो आज हम इस वीडियो की शुरुवात करते हैं मैं आप लोग दोस्तो इस वीडियो में एक-एक करके आप लोग को अब्जेक्टिव कोईशन का सुलूशन करवाने वाला हूँ जितने भी अब्जेक्टिव कोईशन है मैं एक-एक करके जितना भी देख सकते हैं एक एक करके सारे question का solution मैं करवाऊंगा. ठीक है दोस्तों миआप लोगो cognitive question के बारे में बताऊंगा. लेकिन दोस्तो अब लोगोona प्याहिए हैँ मैं अब लोगो तोली है मेरे साथ वीडियो में शुरू है कि आंप बने रही है. चलिए जैसा कि आप लोग उपर में देख सकते हैं यह माधिमिक पाठ कर मतलब 10th कलास के लिए यह मोडल सेट है और यह सब्जेक्ट है हमारा गनित आपको जो समय दिया जाता है वो तीन घंटा पंगर में और यह आप लोग देख सकते हैं यह जो एक्जाम होता है सब गनित का यह 100 नमर का है यह दोस्तों और 30 नमर आपको पास के लिए चाहिए अब यहाप देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को रिक तस्थान फिल इंदा बिलांक्स पुछा जा रहा है यह पाच नमर का हर कुश्चन जो है एक नमर के ठीक है अब चलिए हम सब्सक्राइब को सबसेकर हैं यह जादा इंपॉर्टेक्ट के गणिता दोस्तों उत्यूव पर यूट्यूब पर कहीं बहुत्यूब पर कहीं भी आप लोगों इस तरह की जो वीडियो आपका रहे डिक थो चलिए 2 अप देख सकते है एक सब्सक्राइब को सब्सक्राइब दोस्तों यहां पर स्प्रिंट और यहां पर सम पूरक आहां पर लोग्स को प्लोग को desde के दूस्तों क्या है नाइटी ठीक में यहां पिए शुरत कॉरक हं lot of पूरक कोन हमारा कितना होता है 90 समझगे कोन नैंटी धुगर dopey 30 कूरक पूछे जाते तो यहां पर 180 डिगरी मारम मुन वारे आउप कोन यहां पर स attentive मारे कि trait 90-10 अब देखिए दोस्तों कि जो अधिक से अधिक कितने अधिकोन हो सकते तो अप मोगों को पता होगा दोस्तों अधी कौन का मतलब क्या होता है दोस्तोchi 90 डिगरी से तो माल लिते हैं यह थरी यह तिर भूझमे आप ़ोगों पता होगा का जो योग пом Words्ता है तिर भूझमे दोस्तो One 개ıt Oljekt 128 degree होता है आप लोगों पता होगा अगर अगर दो को 90 डिग्री होगे तो दोस्तों क्या है अगर दो को 90 डिग्री तो तिर्भूज में यह गलत हो जाएगा तिर्भूजी नहीं होगा फिर्टी के दोस्तों तो इसमें हमारा क्या हो जाएगा एक जो है किसी भी तिर्भूज में अधिक से अधिक एक जो है एक यहां प तो यह जीवा यह जीवा देख सकते हैं जीवा मतलब दोस्तों क्या होता है ब्यास आप लोगों पता होगा गृत का जो ब्यास होता है जीवा होता है वो सबसे बड़ा होता है समझ यह पूरा जो होगे हमारा यहां से यहां तक इसको ब्यास बोलते हैं आधा जो होगे हमारा तिर ज्या ओगें यह पूरा हमारा ब्यास मतलब कि ब्यास को ड जो हमारा तीडी है तो आप लोगों के यहां पर चलिए चोछथा नम्बर क्विशन हम बनाते हैं यहां जैसा कि देख सकते हैं बहुलक बरावर, 3 गोने, तो क्या हो जाएगा दूसते, यहाँ पर माधिका हो जाएगा, मैंने आप लोग को formula भलो, जब मैंने आप लोग कलास 10 का short note बताया था, तो यह बहुलक, माध और माधिका में जो relation का जो formula था, तो हमारा इस तरह का था, 3 गोने माधिका, माइनस टू गुने माथ ठीक है अब चलिए पांचवान नमबर तो बहुत ही ज़्यादा आसान होता है मैंने यह भी बसाया था 10 टीटा बरावर साइन टीटा बर्टा कोष्ट टीटा होता तो यहां पर हमारा हो जाएगा 5 का हो जाएगा उपर में यहां पर हो जाएगा साइन टिटा क्या हो जाएगा साइन टिटा अब चलिए दोस्तों ये तो आप लोगों को पता ही होगा यहाँ पर आपक प्लाविगे में आप बॉन्न की प्रोयॉ प्लाव प्वोल सब्सक्राव ठीक है अगर छो ऐता है यहाँ पर तो और से बाख देखें दो सबसे पहले हमारे फ्ट्सक यहां पे को तो यहां पर हमारा प्ट जाएगा तो यहां Aldil यह तो अठा आता ही जायका अाे गर्व耶 में हमारा जो सान्थ में आ रहा कि कि दोस्ते चुछ बारबार वीस ता रहा है और तीन चंट रहा है आ सब दोस्तों कभी मिल्युक्ता जोए सांत SMITH आहसे आपको यहां पर पता होना चाहिए like affirmation क्या है ठीक है दोस्तों पता होगा फानी क्या होता है दोस्तों पर पर्मेशन क्या होता है लेकिन दोस्तों 22 बटा साथ जो होता है क्या होता है एक पर्मेशन क्या होता है आप लोगों ने पढ़ा होता ही नहीं हमारा साथ का जो है सही होगा समझ दोस्तों पाई एक हमारा क्या है और पर्मेशन क्या है ठीक है लेकिन 22 बटा साथ जो हमारा हो ज कि अगया हो यहां बदोस्तों यह विसी तरह यह يदर्य समांतर चतुरुपुज क कर्णप्रस पर लंब हो तो दोस्तों एक के संच तुर्फ हो जाएगा बिल्कुल दोस्तों ये वह एक भी व रित्या खंड के कोüber होते हैं जो देखसक्ते आनेこんにちは यहां पे क्षत्य नारे लिगता हो है क् है घणाव कर चक्ति का कि सकते हैं यह इस तरह से घणाव होता है ठीक है यह हमारा घनाव हो गया आप गिन लिए दोस्तों इसमें 8 सता है तो मेरे हिसाब से मैं अभी कंफर्म नहुंन हूं लेकिन यह 12 हमारा हो जाएगा ठीक चलिया गणाम में 8-6-12 किनारे होता है हमारा सभी हो जाएगा चलिए अब चलिए अब आज रही हमारा मिलाने वाला कोशन है अब यह हमारा मिलाने वाला कुशन है यहां पर देख सकते वहां बटा स्थीटा से टिता जो ता दोस्तों क्या होता है यह अगरा हो जाएगा एक का जो हो जाएगा यहां पर बगल में ऐसे मिला रहेता हूं एक का जो हमारा जाएगा यह हो जाए क्योंकि को सिटा का उल्टा वन बट्टा सेक्ष टीटा मतलब को सिटा का उल्टा सेक्ष टीटा आप लोगों को पता होगा यहां पर यहां पर को सब्सक्राइ यह होता है वहए संकु का वख रिप्ष्टीय छहतरपल के दिखने सन्फ कर देखने होता है बोट से तरह यहां पर देख सकते हिं दोस्तो यहां पर हमारा यह जो कंडिशन को भों CanS टीक है तो रहते हैं लोग fourler 100 हमनोत है लोग करिए एक का जो है दोस्तों मैंने आप 로 Очень सब्सक्राइएब को सब्सक्राइब जो मैंने ए मिला है उसके बाद चार का जो मैंने मिलाए वह भी मिला है पाए आरन ठीक है तो पांच का जो मैंने मिलाए वह है आप लोग दे चार हैं और उसी तरह करने मिला है और साउत का मिला है वो मैंने मिला है दोस्तों जी मिला है और आठ को दिख्कत आ रही है थो एव आज को सुने के बारवर ज took पता चलिगा तौ चलिए दोस्तों इस तरह से हमारा ये लाने वाला जो खतं हो या ठीक है पॉइंट हटता है तो क्या होता है दोस्तों यह पॉइंट हटा लिए तो तीन बटा दस हो जाएगा 14 का यह हमारा हो जाएगा अब 15 का आप लोगों पता होना चाहिए जब मैंने आप लोगों को बताया था तो यह सारी चीजे मैंने आप लोगों पता होना चाहिए दोस्तों निगेटिव आप देखे यहां पर यह हमारा पोस्टिव पोस्टिव हो जाता है यह हमारा यह हमारा क्या हो जाएगा निगेटिव पोस्टिव हो जाएगा ठीक है दोस्तों और यह हमारा निगेटिव निगेटिव हो जाएगा यह हम सुलर में हमारा हो जाएगा भी तो अज्ता अब यह तो हां अठारा और पचास आप निगाल लीजेगा महत्तम समापवरत है ठीक है अब ये भी असान है दोस्तों अभी जो मैंने आप लोगों को बताया ये जो कंडिशन है अनेक हला होने के लिए क्या कंडिशन है तो ये सारी चीज़े आपको पता होने चाहिए अनेक हलोंगे ये सारी चीज़े कंडिशन मैंने आप लोगों को ब क्योंकि दोस्तों मैं एक ही question को बारावर बताऊंगा तो आपनों का टायंगा ज़्याधा लगा चलिए जो question मैं बता जाता हूं यह पो पटा होगा यह ब्रह्मा कौन के बारे में आपको कमा पर-ब्रह्मा कन होता है यह दोस्तों। हमारा एक्स बेराबर क्या हो जाएगा 30 पलस 34 तो हमारा क्या हो जाएगा 64 थोछ थो60 का जोड़ेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों चातुर जिसकी चारो भुजा प्रसपर समान किन्तु कोई कौन समकौन नहीं हो क्या कहलाता है ठीक है दोस्तों यह देखिए इसकी चारो भुजा समान दोस्तों यह दोस्तों लिए कोई कोन समकौन नहीं तो अब लोगको पता होना चाईए चारो तो सम्चतुर पूज के लेकिन उसके जो कौन होते हैं वो पराबर नहीं तो 21 का जो हमारा हो जाएगा भी हो जाएगा एंसर समझ गये दोस्तों अब यह सारे एक्वेशन बहुत ही असान है दोस्तों आसा करता हूँ अब यहां पर देख सकते हैं यहां पर ते इस नमर दो बिर्तों का ब्यास दिया हुआ है तो उनके च्छेटरफल का अनुपाद तो चलिए मैं आप लोगों को यह बताने की कोसिस करता हूँ दो बिर्त दिया हुआ है तो दो बिर्त है दोस्तों माल ले पर एक बिर्त यह है और इसका जो हमारा ब्यास दिया हुआ है क्या दिया हुआ है नौ सेंटीमीटर दिया हुआ है और इसका जो ब्यास दिया हुआ हमारा साथ सेंटीमीटर तो अपनों को पता होगा बिर्त का ज इसे कर सकते हैं चलिए मैं आपको समझाने की कोसिस करता हूं चलिए क्या हो जाएगा पाई आर वन का स्कुरे अब बटा पाई आर टू का स्कुरे ठीक है क्योंकि हमसे अनुपात पुछा जाए उनके छेतरफल का अनुपात तो आपको जैसे की पता होगा यह बियास दिया तो क्या करेंगे यहां पर हमको करना पड़ेगा चलिए तो पाई और गुना में आर क्या हो जाएगा नौ बटा टू का हॉल स्कुरे ठीक है अब बटा में पाई ठीक है और सात बटा टू का हॉल स्कुरे ठीक है पाई पाई तो हमारा कट जाएगा समझ रहे हैं आप लोग चीह यहां एरप्रासी 9 appliance हो गया हमारी सार्ण पर जाएगा कहें ले तो यहां पर दीच सकते हैं 23 नियरा हो जाएगा 67停 नियरुभीवे इतना है न्युकिश्प पर इताएक 36 फरल का 31 스가 का बीशों दॉस्राइब ट्रे दोस्तोर्ण आप लोग समझ गे मैंने एक एक करласт Avant बता दे यह में कोई दम नहीं है दोस्तों बहुत ज्याद़ आसान है अप लोगelson पर अगर करदीजिए मैं आप अच्छ आप रहां पर गया इसक पर लίकर पहल सांत तरीकित में बताता है हमलों के पात-दोख इसलिए हम लंबाई तो मैंने आप लोग बताया था चाप की लंबाई निकल ठीटा बटा तिनसों साट डिगरी गुने टू पाई आर इसका होता है चाप की लंबाई अगर तिरजया खंड का छेतर फल पुछा जाता था तो दोस्तों पाई आर स्कुरेर हो जाता बहुत ही असान कुश् आप लोग असानी से सॉर्ट नोड में आप लोग बताया तो आप लोग असानी से सारे कुश्ण स्वल्व कर ली जागा ठीक है जैसे यहां पर देख सकते हैं इसको प्रूफ अगर आप लोग दोस्तों कमेंट करिएगा अगर आप लोग को इसके चाहिए सोलूशन भी चाह अब यहां पर यह सारे चीज आप लोगो बहुत आसान यह छले दोस्तों बहूत कोइजंगे milyस पुशित करता हूए इस तरह से बहुत ही असान है यहां पर आप लोग मुस्च करने के लिए यह तो कोशन रहे खुंज ग्राफिय करन में रहता है तो आप भी आप बनाधा जयों आप आप लोगे आप आपgoing के तिर्बुज करने के लिए बहुत ही असान है दिरुज की रचना किस तरह की जाती है यह सारी चीज़े मैं आप लोगो बता चुका है आप लोग अगर मेरी वीडियो देखेंगा मैंने 10th कलास का जो है दोस्तों पढ़ा हुआ है पहले आप लोगो को बिहार स्कूल एक्जाम बिहार वोड क के लिए दोस्तों 10th की math पढ़ाता है उसमें सारी चीज़े अपनों को पता हुआ है नीचे जाएगा तो वीडियो में आपनों को मिल जाएंगे तो चले दोस्तों इतना ही था हमारा 10th को पूछा जाता है तो आसा करता हूं दोस्तों आप लोगों को जो है यह math का जो 10th class का मोडल से如果 पड़े और सारी चीज़े आपनों को solution मिल गए होगी और क्या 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 क्स निचे जानकारी मिल खेंगे कि दोस्तों जादा से जादा बच्चे जो है इस बीडियो का लाव उठा पाएं और वो भी अपने एक गजाम में से अच्छा अंक जो है राप्त कर से ठेक है तो आज की वीडियों वस इतना फिर मिलेंगे अगली वीडियों में जुड़े रहें नेक्स्ट विडियो जल्दी ही आने वाली है तो जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ तब तक के लिए धन्यवाद थेंक्यू